एक बार फिर आपका Career Education Point की ऑनलाइन क्लास में फिर से स्वागत है, वेलकम है। और आज मैं आपके लिए फिर एक नई जानकारी लेकर हूं। और आज की जो इंफॉर्मेशन है वो office procedure and practice class twelfth वाले स्टूडेंट जिन्होंने स्किल सब्जेक्ट लिया है या Modern Office Practice की नॉलेज जो गेन करना चाहते हैं, जो स्टूडेंट्स Secretaryship या पर्सनल सेक्रेटरी या असिस्टेंट बनना चाहते हैं, एलडीसी, यूडीसी जो इसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं, स्टेनोग्राफर की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनको ये जानकारी होनी जरूरी है। यानी मीटिंग के बारे में आज बताया जाएगा। और मीटिंग के बारे में आपको कुछ इंफॉर्मेशन मैंने लास्ट वीडियो में दे दी थी, आज वाले वीडियो में कुछ और नई नई जानकारी है जो आपको होनी चाहिए। आप ऑफिस में वर्क करते हैं, आप कंप्यूटर ऑपरेटर हैं, तो आपको ये सब, आप टाइपिस्ट हैं, आपको ये सब पता होना चाहिए। तो आज मैं आपको क्या बताने जा रहा हूं, आज सबसे पहले आपको बताया जाएगा व्हाट इज motion. Motion क्या होता है। अब आप कहेंगे Motion, जो हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स हैं वो इसे प्रस्ताव समझ सकते हैं कि प्रस्ताव क्या होता है। मीटिंग में एक प्रस्ताव होता है, प्रस्ताव होता क्या है, उसका मीनिंग क्या है, और how motion become resolution, motion जो है Resolution कैसे बन जाता है। अब आप कहेंगे व्हाट इज Resolution, तो ये भी आपको आज वाले वीडियो में बताया जाएगा व्हाट इज Resolution और how many types of resolution. बहुत डिटेल में एक एक चीज बड़े आराम से आपको समझाई जाएगी। और सबसे बड़ी बात है, आपको मेरे इस वीडियो में टेक्स्ट हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिलता है, फिर भी मैं एक्सप्लेन कर देता हूं क्योंकि हिंदी इंग्लिश पढ़ने से आपके लिए ईजी हो जाएगा। लेकिन होता क्या कि मैं इसको एक्सप्लेन कर देता हूं तो स्टूडेंट्स के बहुत अच्छे कमेंट आते हैं कि सर आप एक्सप्लेन कर देते हो तो हमें बुक में नहीं पढ़ना पड़ता। तो बुक में पढ़ना नहीं पड़ेगा, आप एक बार वीडियो देख लो और दो बार देख लो, तो उसके बाद आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन समझ लो हो गई। तो सबसे पहले हम Motion बताएंगे, उसके बाद, अ, Resolution के बारे में बताएंगे। और आज वाले वीडियो में how many types of resolution ये भी बताया जाएगा कि Resolution कितने प्रकार के होते हैं, ordinary resolution का क्या मीनिंग है, Special Resolution का मीनिंग क्या है, amendment किसे कहते हैं। बहुत ही उम्दा अच्छी जानकारी आपको दी जा रही है और एक्सप्लेन की जा रही है। सबसे पहले मैं आपको एक चीज और बता दूं कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने पहली बार ये वीडियो देखा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना ताकि आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और उसके अलावा amendment बताया जाएगा, amendment क्या होता है, यानी संशोधन। हिंदी में जो स्टूडेंट्स हिंदी माध्यम से एग्जाम दे रहे हैं उनको संशोधन, amendment, कुछ टेक्निकल वर्ड होते हैं जिनको हम हिंदी में उसके वही वर्ड यूज करते हैं, संशोधन किसे कहते हैं। और Adjournment, एजोर्न मीटिंग में एक टर्म आती है Adjournment। Adjournment क्या होता है हिंदी में फिर मैं बता देता हूं किसको स्थगन कहा जाता है। इसी के साथ काइंड्स ऑफ Adjournment, Adjournment कितने प्रकार का होता है ये भी आज वाले वीडियो में देखने को मिलेगा। और Minutes of meeting, यानी कार्य सूक्ष्म या कार्यव्रत कहा जाता है। शॉर्ट में हम सूक्ष्म भी कह देते हैं। सूक्ष्म क्या होते हैं, तो आपने क्या एक्सप्लेन करना है एग्जाम में। अगर सवाल आता है, क्वेश्चन आता है आपके थ्योरी वाले एग्जाम में, सीपीएससी के एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, स्किल सब्जेक्ट है आपके पास, या आप Office Management Secretarial Practice college में ग्रेजुएशन लेवल पर यही सब्जेक्ट होता है, तो उसमें भी ये क्वेश्चंस आते हैं। मीटिंग वाला चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर, बहुत ही काम आने वाली इंफॉर्मेशन। और Minutes of meeting के अलावा rules, rules regarding writing of minutes, minutes लिखते समय क्या क्या रूल्स हैं, कार्यवृत्त आपको लिखने हैं, आपको टाइप करने हैं, तो क्या क्या बातें आपको याद रखनी है। और Duties of Secretary, सेक्रेटरी की क्या ड्यूटी है मिनट्स लिखने के लिए। तो बहुत सारी जानकारी आपके सामने आने वाली है। और चलते हैं, शुरू करते हैं मेन टॉपिक मीटिंग 4.2, चैप्टर नंबर 4 और पार्ट नंबर 2।
आज हम डिस्कस करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे मीटिंग वाला चैप्टर। मीटिंग वाले चैप्टर में कुछ टर्म्स होती हैं, Motion, Resolution, मिनट्स। तो Motion, Resolution, मिनट्स के ऊपर मैं आपको, अ, सारी इन्फॉर्मेशन दूँगा। देखने में ये शॉर्ट लग रहा है कि Motion, Resolution और मिनट्स, लेकिन इसको अगर हम डिटेल में अच्छे से समझना चाहें तो आपको ये वीडियो एंड तक देखना होगा और बहुत सारी बातें इसी से रिलेटेड आएँगी। तो पहला क्वेश्चन जो एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह का आएगा और आपको आंसर किस तरह से लिखना है, ये मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। What do you understand by motion? Motion होता क्या है, how a motion become resolution, ये Motion Resolution कैसे बन जाता है। ए Motion, सबसे पहले आपने क्या करना है, जब भी एग्जाम में आंसर देंगे तो आपने मोशंस एंड Resolution जो दो चीज़ें समझाई हैं उसके बारे में हेडिंग लिखना है। A motion is a proposal, ये एक तरह का प्रस्ताव होता है, put before a meeting, meeting के सामने रखा जाता है, फॉर इट्स कंसिडरेशन, विचार करने के लिए और डिसीजन, निर्णय लेने के लिए। The business of a meeting is transacted through motions. Business जो है, मीटिंग का जो भी कार्य होता है, बिजनेस मीन कार्य, ये Motion के थ्रू ही किया जाता है, प्रस्ताव के द्वारा ही मीटिंग आगे चलती है। After completing the following process a motion becomes resolution, और कुछ कार्रवाई होती है, Motion बाद में ये Resolution बन जाता है। वो क्या है, a motion must normally be written, जब भी Motion प्रस्ताव मीटिंग में रखा जाएगा वो लिखित में होगा, and handed to the chairperson, और चेयरपर्सन को आपने देना है और सेक्रेटरी को। तो ये आपको टर्म जाननी जरूरी है। और चलते हैं आगे, Motion Resolution कैसे बन जाता है हम एक्सप्लेन कर रहे थे। और दूसरा पॉइंट है, a member who wants to put a proposal, कोई व्यक्ति अगर सदस्य जो प्रपोजल रखना चाहता है यानी Motion रखना चाहता है, first of all secure the permission of the chair, यानी वो अध्यक्ष महोदय की अनुमति से ही अपना Motion रख सकता है। The mover of the motion speaks on it, जो प्रस्तावक है, जो Motion लेकर आया है उसको मूवर बोलते हैं। Mover of the motion speaks, वो उस पर अपनी बात रखेगा। And it has the right of reply,
At the close of the discussion. Discussion के बाद उसको रिप्लाई देने का भी अधिकार है। नेक्स्ट है, a motion is then required to be seconded. जब Motion रखा जाता है तो प्रस्ताव रखा जाता है तो उसको समर्थन भी, यानी सेकेंडेड बाय अनदर मेंबर, कोई दूसरा व्यक्ति उसका समर्थन करता है। Who is called the seconder, और जिसको हम सेकेंडर बोलते हैं। If there is no seconder, अगर कोई उसका समर्थन नहीं करता, कोई सेकेंडर नहीं है, ए Motion is dropped, वो ड्रॉप हो जाता है, and can not be introduced again, और उसे दोबारा नहीं रखा जा सकता है। तो इट मीन्स सेकेंडर होना जरूरी है Motion का। However no seconder is required. अब ये भी आपको बड़े ध्यान से समझने की बात है कि नो सेकेंडर इज रिक्वायर्ड कब नहीं होता, if the motion is moved by the chairperson. अगर कोई Motion चेयरपर्सन के द्वारा रखा जाता है तो उसमें सेकेंडर की जरूरत नहीं पड़ती। बड़े ही काम आने वाली जानकारी, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको दी जा रही है और एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि किस Motion के लिए सेकेंडर की जरूरत नहीं होती, तो आप बता सकते हैं कि जो चेयरपर्सन जो Motion लाते हैं उनके लिए सेकेंडर की जरूरत नहीं होती। After a motion is formally put before the meeting, जब मीटिंग के सामने प्रस्ताव रखा जाता है, the chairperson ask the member to express their views. तो वो चेयरपर्सन यानी अध्यक्ष महोदय ये कहते हैं कि आप इस पर अपने अपने विचार रखें। तो देखते हैं आगे स्क्रीन पर। आप बड़े ध्यान से वीडियो बड़े मन से देख रहे हैं, मेरे सारे वीडियो आपने बहुत ही ध्यान से देखे हैं, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आगे चलते हैं। Therefore when put to a meeting the motion becomes the question. जब ये मीटिंग के सामने रखा जाता है Motion तो इसे क्वेश्चन कहा जाता है, बिकम्स द क्वेश्चन हो जाता है। एंड व्हेन अ डिसीजन, जब ये डिसीजन हो जाता है और यानी सबने बहस कर ली उस पर, is taken after discussion, discussion के बाद जब ये डिसीजन बन जाता है, it is called the resolution. सबसे पहले हमने बताया था कि Motion Resolution कैसे बनता है, तो ये सारी प्रक्रिया प्रोसेस होने के बाद वो Resolution बन जाता है। तो हो सकता है आपने बहुत अच्छे से देखा होगा, आपको क्लियर हो गया। अगर आप हिंदी माध्यम के स्टूडेंट्स एग्जाम हिंदी माध्यम से देना चाहते हैं या कोई वर्ड आपको क्लियर नहीं हो पा रहा तो आप हिंदी वाला वर्जन भी देख सकते हैं। आपके सामने दोनों हिंदी और इंग्लिश मीडियम में आंसर्स दिए हुए हैं। और ये आपके सामने मीटिंग है, ये ऑनलाइन मीटिंग है और ऑनलाइन वर्चुअल मीटिंग जिसे कहा जाता है। तो आप इमेज में देख सकते हैं कि वर्चुअल मीटिंग किस तरह की होती है। और ये हिंदी वाला उसी क्वेश्चन का आंसर है। और नीचे फिर क्वेश्चन नंबर Two, what is resolution. अब आपने देखा Motion Resolution बन जाता है, लेकिन Resolution होता क्या है ये भी तो पता होना चाहिए। सबसे पहले हम हेडिंग लिखेंगे Resolution. A resolution is defined as the formal decision of the meeting. ये मैंने जो डार्क किया हुआ है, अगर आप इतना भी समझ लेते हैं कि Resolution formal decision of the meeting होता है तो आपको क्लियर है। एग्जाम में आप इतना भी लिखाते हैं शॉर्ट आंसर में तो आपकी बात बन गई, आपके फुल मार्क्स आ जाएंगे। On any proposal put before it, और ये आपने पूरा सेंटेंस लिखना है तो इस तरह से लिखा जा सकता है, लेकिन क्लैरिटी के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि formal decision of the meeting is called resolution. A resolution if adopted and recorded in the minutes become official decision of the meeting. और जब ये रिकॉर्ड में आ जाता है, मिनट्स बुक में लिखा जाता है, और मिनट्स बुक्स को, मिनट्स के बारे में हम आगे एक्सप्लेन करेंगे, तो ये ऑफिशियल डिसीजन, मीटिंग का ऑफिशियल डिसीजन कहलाता है। Usually the rules provide for passing of two kinds of resolution. How many types of resolution का आंसर क्या होगा कि two kinds of resolution. The one is ordinary resolution and the second one is special resolution. अब इसी क्वेश्चन को हिंदी में, ए, बोलते हैं संकल्प। Resolution को हिंदी में संकल्प कहा जाता है। संकल्प कितने प्रकार के होते हैं? संकल्प जो होता है सभा के औपचारिक निर्णय होते हैं और ये आधिकारिक निर्णय बन जाता है जब ये मिनट्स बुक में लिख लिया जाता है। और संकल्प कितने प्रकार के होते हैं, जैसे कि हमने इंग्लिश में बताया, मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। संकल्प दो तरह के होते हैं, साधारण संकल्प और विशेष संकल्प। अब चलते हैं आगे। आपने क्या करना है, इस वीडियो में आए हुए कंटेंट को अपनी नोटबुक में नोट भी कर लेना है। वीडियो को आप डाउनलोड कर सकते हैं, पॉज करके भी लिख सकते हैं, और वैसे तो एक्सप्लेन हो रहा है, आपको क्लियर हो ही रहा है मैटर, फिर भी आप अपने बुक में लिख लेंगे तो आपके लिए इजी रहेगा। और आपने वीडियो को अपने कलीग से, अपने फ्रेंड से शेयर करना है ताकि आप भी अच्छे नंबर लाएं और आपस में डिस्कस भी कर सकें कि वीडियो में आई हुई कोई बात अगर क्लियर नहीं हो पा रही और बुक में आपने पढ़ा और वीडियो में देखा तो आपस में डिस्कस करने का एक अच्छा मीडियम मिल जाएगा आपको, अगर आप वीडियो एक दूसरे से शेयर कर लेते हैं। तो आगे देखते हैं question number 3, explain in your own words the ordinary and special resolution. अब इसको एक्सप्लेन कर लेते हैं कि ordinary resolution क्या होता है, Special Resolution क्या होता है। सबसे पहले हमने हेडिंग देना है जब भी आंसर लिखना है, a resolution which is pass by simple majority. ये मैंने जो डार्क कर दिया है कि जो सिंपल मेजोरिटी से पास होता है Resolution, अ, वोट्स द्वारा इज कॉल्ड ordinary resolution. अब आप कहेंगे simple majority means, simple majority means that the votes cast in favour of the resolution must exceed the vote cast against it. यानी
इसके अगेंस्ट पड़ने वाले मत से ज़्यादा होने चाहिए, तो वो सिंपल मेजोरिटी कहा जाएगा। अब देखते हैं Special Resolution कौन सा होता है, which is passed by the by a three fourth majority. ऐसा Resolution जो थ्री फोर्थ मेजोरिटी से पास होता है, means votes cast in favour of the resolution must be at least three times more than the number of votes, यानी तीन गुना ज़्यादा वोट होने चाहिए उसके जो उसके अगेंस्ट वाले वोट से है, तो उसको Special Resolution कहा जाता है। The matter for which Special Resolution must be passed are specified in the rules of the body concern. ये मीटिंग के जो संस्था के नियम होते हैं, रूल्स होते हैं, उसमें लिखा होता है कि किस टॉपिक पर Special Resolution पास होना है, किस पर ordinary resolution. तो आप अगर आप कंपनी में जॉब करते हैं तो आप संस्था के रूल्स देख सकते हैं, उसमें ये सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। अब इसी को हिंदी में थोड़ा सा एक्सप्लेन कर लेते हैं, वैसे तो क्लियर हो गया होगा। अपने शब्दों में बताएं कि साधारण और विशेष संकल्प की व्याख्या करें। साधारण संकल्प, जैसा कि आपने पहले देखा कि पक्ष में डाले गए वोट इसके खिलाफ डाले गए मतों से अधिक होने चाहिए, और विशेष संकल्प जो तीन चौथाई बहुमत से पास होता है। तो क्लियर, चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। What do you understand by amendment? Amendment किसे कहते हैं? हिंदी और इंग्लिश दोनों ही तरीके से आपके सामने आंसर है, फिर भी मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। Amendment, आपने जब भी आंसर लिखना है amendment, हिंदी में बोलते हैं संशोधन। An amendment is a proposal to alter a motion, यानी जो प्रस्ताव रखा गया उसके अंदर कुछ संशोधन करना है, अल्टर करना है, तो उसको कहा जाता है amendment. बाय एडिंग और डिलीटिंग, कुछ जोड़ना है या हटाना है प्रस्ताव में, वर्ड्स, कुछ वर्ड्स जोड़ने हैं या हटाने हैं। Before a motion is voted upon and adopted an amendment may be proposed. आपने प्रपोजल रखा, आपने प्रस्ताव रखा और उस पर वोटिंग नहीं हुई है, उससे पहले आप उसमें amendment कर सकते हैं। It must be also proposed, और इसको भी जो amendment का जो आप रख रहे हैं, संशोधन रख रहे हैं, उसको प्रस्ताव रखना पड़ेगा और इसमें भी सेकेंडेड किसी को अनुमोदन करना पड़ेगा। In the meeting in the customary manner, तरीका वही है जैसे प्रस्ताव रखा जाता है। When the motion of amendment, यानी संशोधन का प्रस्ताव जब आएगा, इज मूव्ड, सेकेंडेड, प्रस्ताव आ जाएगा, उसमें समर्थक हो जाएगा, एंड एक्सेप्टेड और स्वीकार किया जाएगा, तो discussion on the original motion ceases, वो रोक दिया जाएगा। जो ओरिजिनल Motion पर हम डिस्कस कर रहे थे उसे रोक दिया जाएगा, फिर amendment पर चर्चा होनी शुरू हो जाएगी। After the discussion it is put to vote, और इसमें वोटिंग की जाएगी और अगर पास हो जाता है तो ओरिजिनल Motion को अमेंड कर दिया जाएगा, संशोधन कर दिया जाएगा, उसमें बदलाव कर दिया जाएगा। Means तो हिंदी और इंग्लिश में दोनों सेम है, आ, आपको मैंने एक्सप्लेन कर दिया। इंग्लिश वाले वर्जन में आपने आंसर कैसे देना है वो आप पर डिपेंड करता है, आपका मीडियम हिंदी है या इंग्लिश है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव आपकी स्क्रीन पर देखते हैं। What is adjournment? Adjournment किसे कहते हैं? Adjournment की हिंदी बता देता हूँ। Adjournment को स्थगन कहा जाता है। How many kinds of adjournment? Adjournment कितने प्रकार के होते हैं? मीटिंग में अक्सर ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि Adjournment की जरूरत पड़ती है, तो देख लेते हैं Adjournment होता क्या है। तो आप एक तरह से प्रोफेशनल बनते जा रहे हैं और ये बहुत अच्छी जानकारी आपको दी जा रही है। Adjournment of meeting, it means suspending the proceeding, यानी कार्रवाई को स्थगित कर देना। दूसरे शब्दों में हम इसे Adjournment को यही कहा जाएगा। Of the meeting either for a particular time, दो तरह से हो सकता है, either for a particular time और इनडेफिनेटली, यानी अनिश्चित काल के लिए। ठीक है, पर्टिकुलर टाइम एक निश्चित समय के लिए, दो तरह से मीटिंग को एजॉर्न किया जा सकता है। Subject to the article, rules और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन, ये डिपेंड करता है कि वो संस्था के क्या-क्या रूल्स नियम हैं। The chairperson with the consent of members of meeting may adjourn it. दो जो चेयरपर्सन होते हैं, सभा के अध्यक्ष होते हैं, वो इसको एजॉर्न कर सकते हैं in order to postpone further discussion, की आगे का डिस्कशन के लिए हम इसको स्थगित कर रहे हैं। If it is carried the meeting is adjourn to the agreed date. अगर ये ऐसा मान लिया जाता है कि मीटिंग स्थगित की जा रही है तो टू द एग्रीड डेट, एक डेट एग्री करनी पड़ती है कि किस डेट तक के लिए स्थगित किया जा रहा है, या इनडेफिनेटली साइनेड आई, अनिश्चित काल के लिए, इनडेफिनेटली को हम साइनेड आई भी बोलते हैं, तो अनिश्चित काल के लिए स्थगित किया जा सकता है या एक डेट भी दी जा सकती है। तो दो तरह से हमने देखा कि Adjournment हो सकता है। A chairperson can adjourn the meeting when there is no quorum. अब ये Adjournment करने की आप चेयरपर्सन है तो आपको क्यों जरूरत पड़ती है? When there is no quorum, जब मीटिंग में कोरम नहीं है। The meeting becomes, meeting becomes so disorderly, या फिर मीटिंग जो है डिसऑर्डर हो जाती है, ठीक तरीके से व्यवस्थित तरीके से चल नहीं पा रही, that it is impossible to transact the business, और बिजनेस चलाने में प्रॉब्लम्स आ रही है, मीटिंग को चलाने में प्रॉब्लम आ रही है, तो तब उसको हम स्थगित कर सकते हैं। In other words he can adjourn the meeting और डिस्कशन, पूरी मीटिंग को भी एजॉर्न किया जा सकता है या उस किसी पार्ट को, डिस्कशन जो मैटर डिस्कस हो रहा है उसको भी डिस्कशन को स्थगित किया जा सकता है। तो दो तरह से स्थगन हो गए, और इसी को हिंदी में अनिश्चित काल के लिए स्थगित करना और किसी सहमत तिथि के लिए स्थगित करना। तो क्लियर है। Next question, question number six,
What do you understand by minutes? Minutes क्या होते हैं? ये वो वाले आवर्स और मिनट्स नहीं है, ये मीटिंग के मिनट्स हैं, minutes of meeting. What are the rules to write a minutes of meeting? Rules क्या हैं तो देखते हैं। Minutes of meeting, सबसे पहले हमने हेडिंग ही लिखना है। Minutes of a meeting may be defined as a record of the proceeding. ये जो है मीटिंग की कार्रवाई का रिकॉर्ड होते हैं। And are kept to preserve brief, accurate and clear. संक्षिप्त होते हैं, एक्यूरेट एकदम सही, clear of the business transact, यानी मीटिंग में जो जो काम किया गया है उसका एक रिकॉर्ड होता है। The term minutes in literal sense means a note to preserve. इस शॉर्ट में अगर हम इसको समझना चाहें, नॉट टू एक नोट्स होते हैं टू प्रिजर्व, संरक्षित रखने के लिए the memory. The minutes of any meeting serves as an official record. ये ऑफिशियल रिकॉर्ड होते हैं ऑफ व्हाट टुक प्लेस, यानी मीटिंग में क्या हुआ। That is the points discussed, कौन कौन से पॉइंट्स मीटिंग में डिस्कस किए गए और डिसीजन लिए गए, उन सब का ये रिकॉर्ड कहलाते हैं। तो आप इसका हिंदी वर्जन भी देख सकते हैं। अगर आपने हिंदी माध्यम से एग्ज़ाम देना है तो मिनट्स क्या होते हैं, हिंदी में इसको हम कार्य सूक्ष्म कहते हैं। और देख रहे हैं आप स्क्रीन पर, मिनट को हिंदी में कार्य सूक्ष्म या सूक्ष्म भी कहा जाता है। ये सभा की कार्रवाई का एक रिकॉर्ड होता है, यानी सभा में किए गए बिंदुओं और निर्णयों का लेखा जोखा। अब next question, question number 7, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। What are the duties of secretary? Secretary को मिनट्स के संबंध में क्या-क्या काम करने होते हैं? तो सेक्रेटरी को तो बहुत सारे काम करने होते हैं, तो हम इन कामों को आपकी सुविधा के लिए, समझने के लिए तीन भागों में बांट देते हैं। अ, पहला है बिफोर द मीटिंग। आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि सेक्रेटरी को मीटिंग से पहले, ड्यूरिंग द मीटिंग और आफ्टर द मीटिंग, तीन तरह के काम होते हैं जो सेक्रेटरी को करने होते हैं। पहले हम समझते हैं before the meeting. Choose your medium carefully, आपको माध्यम चूज करना है केयरफुली, सावधानी से। With which you can, with which you will take notes, कि जिसके द्वारा आप नोट्स लेंगे। आप पेन एंड पेपर से नोट लेंगे, मीटिंग में आपको नोट तैयार करने हैं। लैपटॉप है आपके पास, कंप्यूटर है या टेप रिकॉर्डर है, किसी भी माध्यम से आप मीटिंग की कार्रवाई को नोट कर सकते हैं। Also ensure that the same is in working, तो ये भी ध्यान रखना है कि लैपटॉप है, कंप्यूटर है, टेप रिकॉर्डर है, वो वर्किंग, अ, कंडीशन में हो, ये ना हो कि आपको बीच में प्रॉब्लम आ जाए। और बैकअप वगैरह, बैटरी बैकअप वगैरह सब आपने पहले से ही इमरजेंसी में सब तैयारी करके रखनी है। It is important to refer the meeting agenda. और आप क्या करेंगे कि मीटिंग का जो एजेंडा है उसको भी अपने पास रखेंगे ताकि आपको नोट्स लिखने में आसानी आसानी हो और मीटिंग में क्या-क्या कार्रवाई हो रही है थोड़ा सा पहले से ही आपको पता होगा। आप सेक्रेटरी के रूप में काम करते हैं। नेक्स्ट जो है, during the meeting get a list of committee member. आपने कमेटी में जब भी मीटिंग है, जिन सदस्यों की मेंबर्स हैं उनकी एक लिस्ट बना लेनी है या प्राप्त कर लेनी है। And pass around an attendance sheet, और अटेंडेंस शीट के रूप में वो आपने सदस्यों के सम्मुख प्रस्तुत करनी है। Note the time when the meeting begins, आपको पता होना चाहिए कि मीटिंग कितने बजे स्टार्ट होने वाली है, तो उसी समय तक मीटिंग स्टार्ट हो जानी चाहिए। आपको टाइम का पता होना चाहिए और मीटिंग का टाइम क्या है। इसी तरह do not try to write down every single comment. आप जब मीटिंग में कार्रवाई नोट कर रहे हैं तो हर चीज़ को नोट नहीं करना, द मेन आइडियाज़, जो मेन मेन पॉइंट्स है वही नोट करने हैं। राइट डाउन मोशंस, आपने मोशंस के बारे में लिखना है। विच मेड देम, किसने प्रस्ताव रखा, एंड द रिजल्ट, उसका क्या रिजल्ट रहा, इफ एनी, अगर कोई रिजल्ट निकला। Also write down who seconded, प्रस्ताव जिसने रखा और किसने उसका समर्थन किया। ये पॉइंट आपको सारी बातें नहीं नोट करनी, कुछ कुछ बातें नोट करनी है। Make note of any motion to be voted, अगर कोई वोटिंग हुई है और फ्यूचर में किसी मोशन पर वोटिंग कराई जानी है तो वो आपने नोट करना है। Note the ending time, meeting कितने बजे ख़त्म हो जानी चाहिए, आपको पता होना चाहिए स्टार्टिंग टाइम और एंडिंग टाइम। ये ना हो कि मीटिंग चलती रहे, आपको पता ही नहीं लगा कि समय समाप्त हो गया है और मीटिंग चलती जा रही है, बहस डिस्कशन होता जा रहा है। तो ये स्टार्टिंग टाइम और एंडिंग टाइम आपको, से आप सेक्रेटरी हैं, आपको सारी बातें पता होनी चाहिए। अब चलते हैं, मीटिंग ख़त्म हो गई, मीटिंग स्टार्ट हुई, मीटिंग चल रही है और मीटिंग के बाद सचिव को बाद में भी काम करने पड़ते हैं। अब आप सोचेंगे बाद में क्या काम करने हैं, तो सचिव सेक्रेटरी को बाद में जो काम करने हैं, type the minute as soon as possible, आपने मिनट जल्दी से जल्दी टाइप कर लेने हैं आफ्टर द मीटिंग, मीटिंग के बाद, while everything is still fresh in your mind, क्योंकि उस समय जल्दी टाइप कर लेंगे तो आपके माइंड में पिक्चर क्लियर रहेगी कि किसने क्या कहा था, क्या क्या नोट करना है। और दूसरा, Include the name of organisation, जब आप मिनट्स टाइप करेंगे तो उसमें संस्था का नाम, किस बैठक, कौन सी बैठक है, कमेटी की बैठक है, और मीटिंग किस टाइप की है, डेली वाली है, वीकली है, मंथली है, एनुअल मीटिंग होती है, स्पेशल मीटिंग है, तो पर्पस ऑफ मीटिंग, ये सब बातें उसमें मिनट्स आपने टाइप करने और उसमें आ जानी चाहिए। Include the time the meeting, meeting का टाइम क्या है, starting time, ending time. Proof read the minutes, आपने मिनट्स को टाइप करने के बाद एक बार प्रूफ चेक करना है, यानी उसको सारे को चेक करना है मिनट्स को, कार्य सूक्ष्म को। Before submitting to the executive, अधिकारी के पास ले जाने से पहले आपने जो टाइप किया है उसको एक बार चेक कर लेंगे कि कुछ हो सकता है गलत तो नहीं टाइप हो गया, एक्यूरेट टाइप हुआ है। फॉर ऑब्टेनिंग रेलेवेंट सिग्नेचर, क्योंकि उस पर अध्यक्ष जी के साइन होते हैं तो उचित सिग्नेचर कराने से पहले आप खुद चेक कर लेंगे। A draft is generally submitted to the chairperson, meeting का ड्राफ्ट जो है चेयरपर्सन को दिया जाता है अप्रूवल के लिए before the final copies type, और फाइनल कॉपी तभी टाइप करनी है आपने। तो इसी क्वेश्चन को हिंदी में देखें, एक सभा के कार्य सूक्ष्म लिखने के लिए सचिव के क्या-क्या कर्तव्य हैं। सेम वही, मीटिंग से पहले वाले कार्य, मीटिंग के दौरान सदस्यों के हस्ताक्षर, समय पर ध्यान देना है, मुख्य विचार नोट करने हैं, वोटिंग के बारे में लिखना है, और जिस चीज़ पर आप नोट ले रहे हैं, पेन पेंसिल आपको पहले बता दिया कि वो आपके पास एकदम एक्यूरेट होनी चाहिए, वर्किंग में होनी चाहिए। और मतदान, भविष्य में कौन-कौन से मतदान कराए जाने हैं उसकी जानकारी होनी चाहिए। और इसके मीटिंग के बाद के कार्य हैं, मीटिंग के बाद आपको क्या करना है, जल्दी से जल्दी सूक्ष्म लिखने हैं, उसमें सूक्ष्म में लिखना है सभा किस प्रकार की है, और ये सब जानकारी आपको पता होनी चाहिए। और सभा के शुरू होने और एंड होने का समय भी नोट करना है। अधिकारी के हस्ताक्षर लेने से पहले, कार्य सूक्ष्म को प्रस्तुत करने से पहले अच्छी तरह से चेक कर लेना है, और अध्यक्ष महोदय को एक इसका मसौदा ड्राफ्ट देना है। तो ये थी आज की सारी कार्रवाई जो मीटिंग में होती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आने वाले हैं और उम्मीद करते हैं आप बहुत अच्छा स्कोर करने वाले हैं। जिन्होंने ये वीडियो देखा है उनके बहुत ही अच्छे मार्क्स आएंगे। और ये आपके सामने मीटिंग की पिक्चर है, आप इसको अपनी क्लास में, चार्ट में, अपनी कॉपी में बना सकते हैं। मीटिंग किस तरह से हम एक्सप्लेन करें, आपको बहुत अच्छा लगा होगा। तो मीटिंग के बारे में आप अपने कमेंट देंगे वीडियो के कमेंट बॉक्स में कि आपको ये आज वाला टॉपिक कैसा लगा, और मैं आपको आगे बहुत अच्छी अच्छी जानकारी देने जा रहा हूँ। और आपने क्या करना है, इस चैनल पर जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, और जो जिन्होंने अभी तक बेल आइकन नहीं दबाया नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाएंगे ताकि आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो आज की क्लास यहीं एंड करते हैं। Thank you.